नमस्कार, ज्योतिष VASTU TANTRA MANTRA चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हर व्यक्ति के जीवन में छोटी मोटी समस्याएं हर समय आती रहती हैं, लेकिन इन समस्याओं से घबराने, परेशान होने से ज़्यादा बेहतर है कि छोटे-छोटे अत्यंत साधारण से उपाय करके हम इन समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं। इस चैनल के माध्यम से हम आपको ऐसे ही छोटे-छोटे उपायों की जानकारी देंगे जिन्हें करके आप अपने जीवन में आ रही समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं। अगर आपको ये उपाय आसान लगें और आप इन्हें आसानी से कर सकें तो इस वीडियो को अपने साथियों को, मित्रों को भी ज़रूर शेयर कर दें और साथ ही साथ चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हों तो सब्सक्राइब भी कर लें ताकि इसी तरह की लाभकारी जानकारियां आपको लगातार मिलती रहें। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं दरिद्रता दूर करने के आसान से उपाय। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप पैसे की कमी से, पैसे की तंगी से लगातार परेशान हैं, लाख प्रयास करने के बाद भी धन का आगम नहीं हो रहा है, पैसा आता है लेकिन घर में टिकता नहीं है, तो बहुत छोटे-छोटे से आसान से उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, ये आप अपने डेली रूटीन में शामिल कर लीजिए। प्रातःकाल उठने के बाद सबसे पहले अपनी हथेलियों का दर्शन करें। दोनों हाथों की हथेलियां सामने करके उसके देखें। कराग्रे वसते लक्ष्मी, कराग्रे कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गौरी, प्रभाते कर दर्शनम। यानी हाथों के अग्रभाग में लक्ष्मी का वास होता है, मध्य भाग में सरस्वती का भाग वास होता है और हाथों के किनारे पर मूल में माता गौरी का वास होता है। इसलिए प्रातःकाल अपने हथेलियों का दर्शन करना चाहिए। ये आप आसानी से कर सकते हैं। इसके बाद आपने अपने घर में तुलसी, पीपल, शमी या केला कोई भी वृक्ष लगा रखा हो उसको आप जल अर्पित कीजिए।
पहली रोटी गाय के लिए निकाल करके रख लीजिए, क्योंकि गाय में सभी देवी देवताओं का वास माना गया है। अगर घर में देवी देवता स्थापित हैं या घर में मंदिर हैं तो शाम के समय घी का दीपक अवश्य जलाएं। सूर्यास्त के बाद झाड़ू पोंछा ना करें। और अगर आप ऐसा कोई जॉब करते हैं जिसमें घर वापसी सूर्यास्त के बाद होती है तो झाड़ू पोंछा करें, लेकिन कचरे को घर के बाहर न डालें। अगर हो सके तो घर के आसपास कोई तालाब हो, कोई नदी हो, कोई जलाशय हो, वहाँ पर जाकर के मछलियों को आटे की गोलियों गोलियाँ खिलाएं, चींटियों को शक्कर मिला आटा डालें। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब भी आप अपने घर से बाहर निकलें, अपने काम पर जाएं, तो घर में माता-पिता या बुजुर्ग होंगे, उनका आशीर्वाद लेकर के, उनका चरण स्पर्श करके अपने काम पर निकलें। आप ये डेली रूटीन बना करके रखिए, देखिए आपको इससे कितना बड़ा लाभ होगा। आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपकी दरिद्रता दूर होने लगेगी, माता लक्ष्मी का घर में वास होगा। ते उपाय करें और कमेंट करके बताएं। नमस्कार।